आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे that is religious reformers जो के हमारा एक बहुत ही Cambridge के perspective से अगर देखें तो बहुत ही जो है वो important topic है और इस topic की जो सबसे खास बात ये है कि Cambridge जो है वो क्यों हम लोगों को कहता है कि हम इस topic को discuss करना चाहिए क्योंवे देखें हमने जिस तरह से last lecture में discuss किया कि decline of mughal empire का जो link है वो आपके arrival of British से है और British expansion जो है जिस तरह से British यहाँ पर आए उन्होंने expand किया annexations की उसी तरहां बीच में एक छोटा सा part जो है वो religious reformers का भी है कि religious reformers ने ऐसी कौन सी reforms दी ऐसे कौन सी उनकी contributions थी जो के revival of Islam के लिए बहुत जादा important थी देखें सबसे पहले तो हम जिकर करेंगे जो हमारे पहले religious reformer है शाव अलियुला जिनका tenure 1703 से लेकर 1762 तक है and everyone of you knows that के यह वो tenure है like 1707 में जब Aurangzeb की death हुई है उसके बाद से लेकर जो है वो आपके Muslims का proper decline जो है वो start हो है Mughal Empire एक declining phase में चली गई थी British जो है वो political power में आ रही थी और British जो है वो पूरी तरहां से जो है वो India को अपनी colony बनाने की try कर रहे थे तो यह जो है basically एक peak time था जिसके अंदर Muslims का decline चल रहा है और उसके parallel जो है वो British का rise चल रहा है देखें सबसे पहले हम ये discuss करते हैं कि शाव अलियूला की जो reforms है उनकी reasons क्या है देखें obviously सबसे बड़ी reason तो ये है कि मughal Empire की जो political instability है और उसके साथ साथ British और Marathas जो हैं जिस तरह से वो पूरे हिंदुस्तान पर काबिज होने की कोशिश कर रहे है तो यहां पर एक ऐसी शख्सियत की जरूरत थी जो मुसल्मानों को ये समझाता कि ये जो Muslims का decline है ये Muslims deserve नहीं करते क्योंकि देखें आप सब भाखोबी जानते है कि 7-12 onwards जो है मौमद बिन कासिंग उसके बाद महमूद घजनवी उसके बाद आपका सुल्तानेट पीरियड जो इंडिया में रहा उसके बाद आपके मुगल्स का ज़द दौर रहा तो overall throughout these years आपकी जो एक Muslim importance थी इंडिया में वो बहुत ज्यादा थी लेकिन अब जो है वो British का आगे निकलना मराठास का आगे निकलना non-Islamic practices का पूरे हिंडुस्तान में फैलना तो ये चीज़ जो है कि Muslimानों की ये बहुत ज़ादा dangerous थी उसके बाद corruption और economic decline जो है वो बहुत ज़ादा यहां पर जो है वो तेजी से बढ़ रहा था जिसकी वज़ा से शाव अलियूला को ये realize हुआ कि Muslims जो हैं उनको एक proper guidance की जरूरत है Muslims आपस में उनका इत्वाद जो है वो खत्म होता जा रहा था शिया सुनी के मसाइल जो हैं वो हिंदुस्तान में बढ़ते जा रहे थे जिसकी वज़ा से एक religious decline जो था उसका खौफ शाव अलियूला के दिल में था देखें इन चीजों से पहले topic को start करने से पहले उनके क्या actions थे किस तरह से उन्होंने इन चीजों को deal किया उससे पहले मैं आपको एक बहुत आहम बात यहां पर यह बताना चाहता हूँ कि शाव अलियूला जो है उनके background के बारे में अगर हम थोड़ी सी बात करें तो वो यह है कि शाव अलियूला शुरू से जो है वो religious education में काफी ज्यादा जो है वो interested थे मेरे students इस बात को जानते हैं जब हम class में जिकर करते हैं कि वज़ा से शाव अलियूला रेलाइज बहुत दिहान से बात को सुनियेगा कि शाव अलियूला रेलाइज that he has to do something for the Muslims of India अगर उनके होते हुए मुसल्मानों का जो decline है वो इसी तहां बरकरार रहा अगर उनके होते हुए मुसल्मान जो है वो अपने आपको revive ना कर सके दुवारा से grow ना कर सके तो ये चीज जो है ये एक time आएगा कि मुसल्मान जो है उनका नाम उनका निशान हर चीज जो है वो मुकमल तोर पर हिंदुस्तान से खत्म हो जाएगी देखें अगर अब हम बात करें paper perspective से तो हमें ये समझना है जो चीज हमारे लिए important है ताके उसमें आपका वो भी वक्त जाया ना हो कि हमें किस तरह का question आता है और उस question को हमें handle किस तरह से करना है देखें जब भी question आता है religious reformers के उपर most of the times वो questions आता है हमारे religious reformers की achievements पर कि क्या या उन्होंने क्या actions लिए या किस तरह से जो है उनकी contribution रही है for the Muslims of India तो देखें अगर हम उनके achievements के बारे में बात करें उनके actions के बारे में बात करें तो शाव अलियूला ने for the revival of Muslims मुसलमानों को दुबारा से revive करने के लिए मुसलमानों को दुबारा से track पर लाने के लिए शाव अलियूला ने कुछ efforts की हैं जो के आपको अपने question का जो answer होगा उसमें mention करनी होगा आप जैसे screen पर देख सकते हैं अगर आप picture लेना चाहते हैं picture भी ले सकते हैं देखें सबसे जो बड़ी contribution शाव अलियूला के समझी जाती है वो ये समझी जाती है कि he was the first person ever who translated the holy Quran into the Persian language शाव अलियूला ने 1739 में मुसलमानों के लिए specially बर्रे सघीर के मुसलमानों के लिए जो कुरान है उसको translate किया Persian language में क्योंके he knew that कि लोग जो है उनको Arabic पढ़ने में थोड़ा सा मसला है लोग अगर Arabic पढ़ते भी है तो कोई ऐसी उनके पास translation नहीं है जिसको पढ़कर वो समझ सकें कि कुरान जो है क्योंके कुरान देखें कुरान जो है वो कामिल है उसके अंदर हर तरहा की मालूमात है कि इस मुसल्मान जो है उनको क्या करना चाहिए उनको मुश्किल वक्त में क्या steps लेने चाहिए क्योंके वो एक complete book है तो कुरान जो है उसको Persian में translate करने का मकसद ये था कि वहाँ पर उस टाम मुगल दौर चल रहा था बेशक वो decline चल रहा था लेकिन मुगल दौर में जो आपके हिंदोस्तान के official language थी वो Persian थी तो he translated the Quran into the Persian language जिसकी वज़ा से मुसल्मान अगर चाहे तो उनकी translations को पढ़के जिसके अंदर उन्होंने जाहिर है हदीस को भी compile किया कुरान को भी compile किया क्योंकि देखें पूरी तरहां से शाव अलियूला ये चाह रहे थे कि मुसल्मान बजाए किसी scholar के बजाए किसी teacher के बजाए उलमा कराम के जितने भी तालीम है जितने भी मसाइल है उनका हल जो है वो कुरान और हदीश से ढूने उसके इलावा अगर हम एक और उनकी contribution की बात करें क्योंकि अगर इनके seven mark question आता है तो आपके पास तीन contribution उसमें होनी चाहिए at least तो उनकी जो Islamic education थी वो किस तरह से उन्होंने लोगों तक पहुचाई देखें उनके वालिद जो थे उनका नाम था शाअब्दुर्रहीम तो शाअब्दुर्रहीम जो है उनका एक मदरसा था जिसका नाम था मदरसा रहीमिया तो शाव अलियुला जो है वो खुद भी मदरसा रहीमिया तालीम वासिल की उसके इलावा एक और कंट्रिबुशन शावलियूला की ये है कि he became an advocate for the Shia Sunni unity क्योंकि Shia Sunni के जो मसाइल थे वो afford करना इस वक्त possible नहीं था हिंदुस्तान में क्योंकि हिंदुस्तान में already जो है वो मुसल्मानों का डिकलाइन चल रहा है already जो है वो मुसल्मान सही रास्ते पर नहीं चल रहे और अगर वो आपस में ही लड़ते रहेंगे फिरकावारियत रहेगी आपस के मसाइल हल नहीं होंगे तो दुश्मन जो है उसके लिए ये चीज़ बहुत आसान हो जाएगी वो already expand करना चाह रहे हैं तो इस सूरत में मुसल्मानों का आपस में request की थी क्योंके Marathon Empire जो है उस टाइम वो पूरी तरहां से हिंदुस्तान पर काबिज होना चाह रहे थी तो शावलियूला जो थे वो ये चाह रहे थे कि मुगल्स जो है वो अपनी आर्मी को लेकर Marathans पर attack करें ताके Marathans जो है उनको resist किया जा सके और मुसल्मान जो है उनकी लिए ये बेहतर साबित हो लेकिन मसला वहाँ पर ये आ रहा था कि मुगल्स जो है ना तो उस वक्त उनके पास उस तरहां से strong आर्मी थी ना ही उस तरहां से वो बात उनके लिए important थी क्योंके हमने अपने पिछले achievement discuss किया कि किस तरहां से जो है उस टाइम मुगलों के अफ़ानिस्तान के जो रूलर थे एहमशाँ अब्दाली उनको लिटर लिखा एहमशाँ अब्दाली केम इन अपने इंप्धानिट करने के बाद एहमद शावदाली जो है उन्होंने एक थोड़ा सा यहां पर जो है मुसल्मानों को वो एक होसला हुआ मुसल्मानों के लिए एक बहुतर स्टैप था कि मराथान एंपायर को थोड़ा सा जो है इस बात का एसास हुआ कि still मुसलिम्स और अलाइव और दे कें डू अनिटिंग तो शावलियूला की यह जो कंट्रिबूशन है यह बहुत ज्यादा important contribution है इसके इलावा अगर मैं आपको एक और मेरे माइन में आई रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ एक और बहुत important contribution है that he wrote 51 books on different topics जिसके अंदर से जिसके अंदर हुज्जत बलेगा जो है वो एक बहुत मश्चूर किताब है उनकी उसके इलावा उनकी एक किताब जो है खलीफा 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 जो है वो एक बहुत important किताब है तो अगर हम बात करें हमारे अगले reformer की जिनका नाम है सेद एहमद शहीद बरेलवी देखें सेद एहमद शहीद बरेलवी का जो दौर है वो 1786 से लेकर 1831 तक है सेद एहमद शहीद बरेलवी का रोल जो है वो भी religious reformer है उनकी भी जो खिदमात हैं वो सब continent के muslims के लिए ही है लेकिन सेद एहमद शहीद बरेलवी को अगर मैं being a historian थोड़ा सा like separate करूँ उनके ideology को शाव अलियुला से तो मैं इस तरह से करूँगा कि देखें शाव अलियुला ने जो steps लिए जो actions लिए वो सब और सब पूरे सब continent के muslims के लिए थे लेकिन what सेद एहमद शहीद बरेलवी did he did for the muslims of Punjab क्यूंके देखें हो उस वक्त ये रहा था कि 1799 से लेकर 1839 तक जो है वो पंजाब का एक ruler था जिसका नान था महराजा रंजीत सिंग महराजा रंजीत सिंग जो थे वो एक Sikh ruler थे और पंजाब जो है वो fully dominated था Sikh empire से तो पंजाब में जो muslims थे उनको problem क्या आ रहा था problem ये आ रहा था पंजाब में कि वो लोग muslimानों की जो activities थी muslimानों के जो customs थे non-sit traditions थे या religious activities थी उस पर उन लोगों का rule बहुत ज़्यादा effect कर रहा था मसला यह आ रहा था कि अगर कोई मौस देस्ट्रक्शन हो रही है उसको resist किया जारा था सिखों की तरफ से कोई muslimानों का तहवार आ रहा है उसमें मसले आ रहे थे इद आ रही है उसमें मसले आ रहे थे पूरी तरहां से जो है वो आपके पंजाब के muslims को exploreٹ کیا جا رہا تھا تو एक ऐसा बंदा जिसका तालुक एक गाउं राय बरेली से था इसे हिए उनको सेद एहमेद शहीद बरेल्वी भी कहा जाता है तो सेद एहमेद शहीद बरेल्वी जो है उनका असल नाम जाहिर है सेद एहमेद ही है तो एक ऐसा शक्स उसको ये रेलाइज हुआ कि अगर मैं यहां पर कोई अपने पंजाब के मुसल्मानों के लिए स्टेप नहीं लूँगा तो एक वक्त आएगा कि पंजाब से मुसल्मानों का नाम और निशान मुकमल तौर पर खत्म हो जाएगा तो सेद आहमशहिद बरेलवी की अगर हम contribution के हवाले से बात करें कि उन्होंने मुसल्मानों के लिए क्या किया क्या उन्होंने स्टेप्स लिए तो देखे सबसे जो अहम बात है, सबसे जो important बात है वो ये है कि सेद एहमेश शहीद बरेलवी ने 18.8.26 के अंदर एक movement स्टार्ट की जिसका नाम था जिहाद movement सेद एहमेश शहीद बरेलवी की इस जिहाद movement के नाम से ही आपको इस चीज़ का अंदाजा हो जाना चाहिए कि उनका जो मकसद था वो जिहाद था, जिहाद क्या है, आप सब जो है शायद मुझसे बेतर जानते हो कि कोई भी आर्मी या कोई भी रूलर जो है, अगर वो मुसल्मानों को नुकसान पहुँचा रहा है या मुसल्मानों के अगेंस जा रहा है तो उसके खिलाफ एलाने जंग करना या practically जंग करना, उस तो हम जिहाद कहते हैं आसान अलफाज में तो देखे सियद एहमद शेहिद बरेलवी जो हैं, उन्हों ने ये सोचा कि हमें इन सिखों के रूल से अगर आजादी चाहिए, अगर हमें इनके रूल से बाहर निकलना है, तो सिर्फ और सिर्फ उसका एक ही हल है और वो है जिहाद अगर हम इनके खिलाफ तलवार नहीं उठाएंगे, हत्यार नहीं उठाएंगे, तो हमारा नाम और निशान, हमारा नसब हर चीज़ जो है, वो हिंदुस्तान से खत्म हो सकती है तो सियद हम शेहिद बरेलवी जो है, वो गलियों में और लोगों के घरों में और डिफरेंट तरहां से जो है, उन्होंने अपनी प्रमोशन की, अपनी जिहाद मुव्मेंट की, कि ये एक मेरी आइडियालोजी है, और मैं इसको पर काम करना चाह रहा हूँ तो सियद हम शेहिद की, अगर हम मिलिटरी के बारे में बात करें, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं देखें, ये और्गनाइज़ इस फोसे इन नॉर्थ वेस्ट फ्रंटिर प्रोविंस, NWFP, जिसको अज के पी के कहा जाता है और लिट सेवरिल मिलिटरी केमपेंज़ अगेस्ट असिक्स, बहुत सी उन्होंने केमपेंज़ जहें वो सिक्कों के खिलास की मुक्तिफ लड़ाईया हुई, किसी में वो फत्ह याब हुए, किसी में उनको शिकस्त हुई, विद अएम आफ लिबरेटिंग मुस्लिम and establishing an Islamic government based on शरिया, तो यहां से आपको एक बात समझा जानी चाहिए, कि उनका जो मकसद था, वो ये था कि हमें हिंदुस्तान के अंदर, खसूसी तौर पे पंजाब के अंदर जो है, हमें एक Islamic government जो है, वो establish करनी है, और वो जो होगी, वो सिर्फ और सिर्फ जो है, वो शरियत भी आ जाता है, तो battle of balla court, happened in 1831, battle of balla court का सिलसला ये है, कि सेद हमें शहीद जो है, वो जंग करने जो है, वो सिखों की जाहिरा, मैं आपको बताया है, कि उनकी जो base थी, वो NWSP में थी, जो कि आज KPK के नाम से जाना जाता है, तो वहाँ पर सेद हमें शहीद जो है, उन्हो उन्हों ने वहाँ पर अपना camp लगाया, बेस लगाया, तो उनका ये plan था कि सिखों के साथ हमने जंग करनी है, सिखों को हमने शिकस्त देनी है, और उसके बाद पूरी तरह से जो है, हम एक Islamic government जो है, वो यहाँ पर बना सकते हैं, अपने पंजाब में, तो वहाँ पर जो है किसी ने उनके बारे में inform कर दिया, वहाँ पर जो है, वो आप कहलें के mutiny हुई और सेद एहम शहीद बरेलवी के camp के बारे में, उनकी location के बारे में जो है, वो सिखों को बता दिया गया, तो सेद एहम शहीद के against जो आर्मी थी सिखों की, उसका जो लीडर था, उसका नाम थ शेर सिंग, तो शेर सिंग जो है, उसके साथ जो आर्मी थी, they attacked the camp of सेद एहम शहीद बरेलवी, और जाहिर है, रात के सरनाटे में जब एक दम से जब हमला किया जाएगा, तो obviously उस वक्त इंसान जो है, वो mentally prepare नहीं होता, तो six जो है, उन्होंने easily जो है, वो सेद एहम शहीद बरेलवी की जो आर्मी थी, उनको शिकस दी, और उसका नतीजा ये निकला कि सेद एहम जो है, उसके बाद से, सेद एहम शहीद कहलाने लग गए, 1831 में, Battle of Balakot के बाद, देखें, हमारे जो तीसरे religious reformer हैं, जिनका नाम आप सब जो है, जानते हैं, सुना होगा, उनका नाम ह सेद, सौरी, उनका नाम है हाजी शरीयत उल्ला, सौरी, देखें, हाजी शरीयत उल्ला जो है, उनका जो मकसद है, वो ही है, जो मकसद शाव अल्यूला और जो मकसद आपके सेद एहम शहीद बरेलवी का है, हाजी शरीयत उल्ला के बारे में आपको थोड़ा सा बताता चलू जाहिर है वक्त को भी हमने जो है वो जहन में रखना है हाजी शरीयत उल्ला का जो टेनियोर है वो है 1781 से लेकर 1840 तक almost similar to सेद एहमेशेही लेकिन यहाँ पर जो मेंग चीज आप लोगों को समझनी है वो यह समझनी है कि सेद एहमेशेहीद बरेलवी शावलियूला और हाजी शरीयत उल्ला इन तीनों की ideologies अगर सेम है तो उसमें difference क्या है देखें सेद एहमेशेहीद बरेलवी जो है उनका जो उनकी जो ideology है उनकी जो reforms है उनकी जो resistance है वो सिर्फ पंजाब की हर्त तक है शावलियूला जो है वो जो revival चाह रहे थे वो overall Muslim community का चाह रहे थे लेकिन हाजी शरीयत उल्ला का जैसा आप सब जामते हैं कि उनका जो तालुक है वो फरीद पूरे गाउं है वहाँ से था बंगाल में तो बंगाल जो है उस वक्त एक बहुत आहम सूबा था क्योंकि Battle of Plassey 1757 हो चुकी थी Battle of Buxer जो है 1764 वो हो चुकी थी तो अब जो है वो British की monopoly create हो चुकी थी कहाँ पर बंगाल में तो British की जब monopoly वहाँ पर हो चुकी थी तो पूरी तरहा से वो Muslims को बंगाल के अंदर exploit कर रहे थे वहाँ पर structure समझेगा कि वहाँ पर structure क्या है बंगाल के अंदर आपकी जो monopoly है जो officials है वो सारे British है ठीक है और उसको हम British colonial operation भी कह सकते हैं और साथ में जो influence था सबसे जादा वो हिंदूस का था क्योंके वहाँ पर जितने भी landlords थे वो mostly हिंदूस थे तो वो क्या कर रहे थे कि वो पूरी तरहां से आपके मुसलमानों को exploit कर रहे थे आपके जो peasants रखे जाते थे, मज़्डूर रखे जाते थे, किसान रखे जाते थे वो मुसलमान रखे जाते थे तो अब इसने यस ने एक और मसला बंगाल में यह आ रहा था जो हाजी शिरियत उल्ला को रेलाइज हुआ वो ये हुआ कि वहाँ पर इस्लामिक प्रैक्टिसिस का डिकलाइन चल रहा था क्यों? क्योंके वहाँ पर हिंदूस एक तो मिजॉरिटी में थे छीक है वहाँ पर हिंदूस जो है वो सरयाम अपने कस्टम्स अपनी प्रैक्टिसिस अपने ट्रिडिशन को फॉलो कर रहे थे वहाँ पर आइडिल वर्शिप हो रही थी सरयाम कोई वहाँ पर हिंदूस के लिए रोक टोक नहीं थी क्योंके जाहिर है वो लैंडलॉड्स थे और वो वहाँ के एक बड़े रिच लोग कंसीडर होते थे तो हाजी शरीयत अला जो है उनको ये बात रियलाइज हुई कि यहाँ पर इसलाम की प्यूरिटी का रिस्टोर होना बहुत ज़्यादा जरूरी है यहाँ पर जो है अगर रिलिजिन को निगलेक्ट कर दिया जाएगा पूरी तरह से तो बंगाल जो है उसके अंदर मुसल्मान जो है उनका सर्वाइवल बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा क्यों क्योंके आपके जो मुसल्मान थे वो सारे अट्रैक्ट हो रहे थे आपके हिंदू प्रैक्टिस की तरफ आपके जो बंगाल के मुसल्मान थे उनको हिंदूस के ट्रेडिशन्स उनको उनके कस्टम्स यह चीज़े बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही थी तो बिटिश कुलोनियल रूल भी चल रहा है साथ में जो हिंदूज हैं वो लैंड लॉर्ड्स हैं और जिस तरह से वो एक्स्प्लाइट कर रहे हैं अट्रैक्ट कर रहे हैं मुस्लिम्स को अपनी तरफ तो उनको ये चीज़ मुस्लमानों के लिए बहुत जादा डेंजरस लग रही थी तो इस चीज़ से मुस्लमानों को निकालने के लिए आपके जो हाजी शरीयत उल्ला हैं उन्होंने 1818 के अंदर एक मुवमेंट स्टार्ट की जिस मुवमेंट का नाम था फराइजी मुवमेंट फराइजी मुवमेंट जो है वो 1818 में हाजी शरीयत उल्ला ने स्टार्ट की और आप नाम से इसका अंदाजा लगा सकते है कि इसके अंदर फर्ज का जिकर है मतलब ये है असान अलफाज में कि जब तक मुसल्मान अपने फराइज सर अंजाम नहीं देंगे अपनी बेसिक ड्यूटी जिसके अंदर नमाज, रोजा, जकात ये चीज़ शामिन है जब तक मुसल्मान जो है वो ये सब कुछ नहीं प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे, तब तक जो है वो रिवाइवल नहीं हो सकता अगर मुसल्मान जो है उनको इस जोम से बाहर निकलना है, अगर उनको बिटिश ओप्रेशन और हिंदू जिस तरह से एक्स्टॉइट कर रहे हैं, उस चीज़ से बाहर निकलना है, तो मुसल्मान जो है उनको अपने फराइश सर अंजाम देने होंगे तब ही जाकर हम बंगाल को एक प्यूर इस्लामिक स्टेट बना सकते हैं, उसके इलावा क्योंकि देखें, वहाँ पर जो है वो आडल वर्शिप हो रही थी, वहाँ पर हिंदू फेस्टिवल्स के अंदर मुसल्मान जो है वो पूरी तरह से पार्ट ले रहे थे तो ये चीज़ें जो है आपके इस्लामिक प्रिंसिपल्स के अगेंस तो ये चीज़ उनको फील हुई कि ये एक बहुत बड़ा जो है वो ड्रॉबैक है मुस्लिम कम्यूनिटी मेरा ये बहुत बड़ा जो है वो प्रॉबलम है तो पूरी तरह से जो है हाजी शरीयत उल्ला ने अपोस किया आपके ब्रिटेश और हिंदू रूल को अच्छा उसमें मैं एक और चीज़ आड़ ये करना चाहूँगा देखें जिस तरह से वो एक्स्प्लोटेशन से बचाना चाहरे थे हिंदू लैंडॉर्ड्स की और ब्रिटेश राज की जो ब्रिटिश रूल चल रहा था बंगाल में तो उनको ये चीज़ रेलाइज हुई कि इसका एक सॉल्यूशन ये है कि जो मुस्लमान है बंगाल के उन्हें ब्रिटिश के जो कोड्स हैं उनसे बाइकॉट करना चाहिए और जितने भी हिंदू-run institutions हैं मगाल के अंदर उनसे बिल्कुल cut-off और बाइकॉट कर देना चाहिए अगर मुस्लमान ऐसा करेंगे तो उनके ये जो है वो revival मजीद जो है वो असान हो जाएगा और exploitation से जो है वो बच सकते हैं उसके इलाबा अगर हम एक और contribution पर बात करें हाजी शरीयत उलागी तो उनकी जो local religious leadership थी वो बहुत strong थी he hired few of the people जिनके through उन्होंने अपना message जो है वो क्योंकि जाहिर है उस time communication एक बहुत बड़ा problem होता था और कोई असान नहीं होता था जगा जगा पर अपना पैगाम पहुँचाना तो उसके लिए हाजी शरीयत उलागी क्या किया हाजी शरीयत उलागी कुछ लोग hire किये और उनको ये कहा कि आप लोग जो है different लोगों के पास जाएंगे different जगाओं पर जाएंगे और वहाँ पर जाकर हमारी इस बाग की pharisee movement की तबलीग करेंगे वहाँ पर आप लोगों को बताएंगे कि देखें हिंदूस की जो customs में और un-islamic practices में आप लोग involved है ये suitable नहीं है हमारे लिए और किस तरह से जो है वो British से और हिंदूस से जो है वो हमें आजाद होना है और उनके जो influence है उससे बाहर निकलना है तो हागी शरीयत उल्ला जो है उनकी इस freezing movement को उनकी death के बाद 1840 onwards जो है उनके बेटे जिनका नाम ददू मिया है और उनको मतलब ददू मिया के नाम से जाना जाता है असल नाम उनका जो है वो मिया मोसिन है तो वो जो है उन्होंने इसको carry forward किया और उन्होंने जो है वो different बंगाल के areas with districts में जो है अपने खलीफा जो है वो अपने जो like लोग अपॉइंट किये और उनके थू जो है वो different जगों पर message पहुंचाया और even उन्होंने लोगों को ये भी कहा था कि हमें जो है वो इस चीज के उपर जो है वो proper serious होकर काम करना है ताके हम जो है अपने जो हाजी शरीयत उल्ला हैं उनकी इस ideology को जो है वो पूरे बंगाल में पहुंचास है तो ये basically आपकर जो तीन religious reformers हैं उनकी contributions थी जो के आपको 7 mark question में और 14 mark question में काफी help करेंगी so if you guys have any kind of question कोई भी problem हो कोई चीज समझ ना आई हो कोई confusion हो तो please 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 आप लोग comment section को ज़रूर use कीजेगा बजाएं इसके के सिर्फ आप उसे use करें comments के लिए और reviews के लिए even आप को information इसमें अगर add करना चाहते हैं तो उसे please use कीजेगा I hope के आप लोग को काफी चीजे समझ आगी होंगी thank you so much everyone